उत्तर प्रदेश में इस वक्त मेल मुलाकातों का दौर चल रहा है। खासकर यूपी bjp में ये दौर कुछ ज्यादा ही तेज है। एक तरफ cm yogi adityanath के जोन वाइज समीक्षा बैठकें चल रही हैं, तो दूसरी तरफ केशव प्रसाद मौर्य अलग अलग इलाकों के नेताओं और विधायकों से कैंप कार्यालय में मिलते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं सीएम और डिप्टी सीएम की ये मुलाकातें काफी सुर्खियां बटोरती हुई भी दिखाई दे रही हैं। इस बीच खबर आई है कि cm yogi ने अपना दल कमेरावादी के नेता और सपा विधायक पल्लवी पटेल से मुलाकात की, जिसके बाद ये पूरा मामला कहीं ना कहीं yogi adityanath के फेवर में होता हुआ दिखाई दिया और यही कारण है केशव प्रसाद की मुश्किलें अब बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें, पल्लवी पटेल वही नेता हैं जिन्होंने 2022 के विधानसभा चुनाव में सिराथू विधानसभा सीट से केशव प्रसाद मौर्य को 12,000 वोटों से शिकस्त दी थी और वहीं पल्लवी पटेल की पार्टी अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी के संग गठबंधन का हिस्सा थी। हालांकि बाद में पल्लवी पटेल और अखिलेश यादव का यह साथ बरकरार नहीं रह पाया। पहले राज्यसभा चुनाव में पल्लवी पटेल ने वोटिंग के वक्त सपा से अलग रुख अपना लिया। बाद में लोकसभा चुनाव में पल्लवी पटेल ने ओवैसी के साथ गठबंधन में चली गई। हालांकि पल्लवी को इस गठबंधन का कोई फायदा नहीं हुआ। जमीनी स्तर पर 22 प्रत्याशियों को मैदान में उतारती हैं, लेकिन उसका कोई फायदा देखने को नहीं मिलता। असल में cm yogi और पल्लवी पटेल की यह मुलाकात बुधवार को हाई फाई ड्रामे के बीच में निकलकर सामने आई। वहीं सीएम आवास पर दोनों नेताओं के बीच करीब आधे घंटे की बातचीत हुई। फिलहाल यही बताया जा रहा है कि पल्लवी पटेल अपने विधानसभा क्षेत्र सिराथू से जुड़े मुद्दे को लेकर मुख्यमंत्री से मुलाकात करने पहुंची थी। आपको बता दें, पल्लवी पटेल अनुप्रिया पटेल की बहन है। अनुप्रिया की उस पार्टी अपना दल सोनेलाल bjp की सहयोगी है और एनडीए का हिस्सा है। पिछले कुछ दिनों में अनुप्रिया पटेल की एक चिट्ठी काफी वायरल हुई, जिसमें उन्होंने कहा था कि योगी सरकार में इंटरव्यू आधारित नौकरियों में दलित और पिछड़े कैंडिडेट को not found suitable बता दिया गया है और इसमें हालांकि यूपी सरकार के इन आरोपों को खारिज कर दिया है। वहीं केशव प्रसाद मौर्य ने चिट्ठी लिखकर कितने लोगों की नियुक्ति हुई और कितने लोगों को आरक्षण मिला, इसका पूरा ब्यौरा केशव प्रसाद मौर्य yogi adityanath से मांगते हुए नजर आते हैं, जिसके बाद कहीं ना कहीं ये पूरे सियासी हलचल बदलती हुई नजर आती है। वहीं अखिलेश यादव का 100 विधायकों का ऑफर देना और मानसून सत्र में उनको सीएम पद का ऑफर करना कहीं ना कहीं इस बात की तरफ संकेत कर रहे थे कि अब केशव प्रसाद मौर्य जबरदस्ती की रार खोज कर कहीं ना कहीं सपा पार्टी में शिफ्ट होने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं अखिलेश यादव ने साफ तौर पर यह कह दिया कि जिनकी अपनी पार्टी में नहीं बनती और वो हमारी पार्टी में उनके लिए कोई जगह नहीं है। लेकिन उनका ये ट्वीट इस बात की तरफ हलचल बढ़ाता हुआ नजर आया। वहीं केशव प्रसाद मौर्य ने जब 43 विधायकों और 2 सांसदों और 2 10 मंत्रीगणों के साथ अपने ट्वीट पर फोटो डाला और उसमें सबको टैग किया और cm yogi को दरकिनार कर दिया। तो ऐसे में माना जाने लगा कि कहीं ना कहीं केशव प्रसाद मौर्य अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर रहे हैं और yogi adityanath को ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके पास संख्या बल है और वो कुछ भी कर सकते हैं। कहीं ना कहीं यही बात yogi adityanath को रास नहीं आई और वो पीएम मोदी से मुलाकात करने के लिए दिल्ली पहुंच गए। अब देखना दिलचस्प होगा कि वाकई में दिल्ली में किस तरीके के फैसले लिए जाते हैं। क्या वो फैसले yogi adityanath के फेवर में आते हुए दिखाई देंगे या केशव प्रसाद मौर्य को जो पद चाहिए क्या वो पद मिलता हुआ नजर आएगा? ये देखना दिलचस्प होगा।